नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अभिषेक पटेल और मैं आप सबके लिए टेलीग्राम चैनल पर क्विज ऑर्गेनाइज कराता हूं। और कल मैंने एक प्रश्न पूछा था आप सबसे कि क्या आप सब ये जो टेस्ट दे रहे हैं क्या इसका वीडियो सॉल्यूशन चाहते हैं? तो छियासी परसेंट बच्चों ने बोला था कि हाँ सर, हम इसका वीडियो सॉल्यूशन चाहते हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं पहला वीडियो शूट कर रहा हूँ। यह टेस्ट विज्ञान विषय का है, कक्षा छः एनसीईआरटी पर आधारित। इन क्वेश्चन को मैंने खुद ही डिजाइन किया था और कोशिश की थी कि कक्षा छः में जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, कक्षा छः की किताब से जितने प्रश्न बन सकते हैं सबको समाहित करूं। तो पचास क्वेश्चन के माध्यम से पूरा कक्षा छः की एनसीईआरटी कवर हुई थी, जिसके एक टेस्ट के रूप में मैंने पच्चीस क्वेश्चन दिए थे, उसी को आज मैं हल कराऊंगा। दोस्तों इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि ये मेरा पहला वीडियो है और मैं भी ये जानना चाहता हूँ कि इसमें मेरी आवाज़ आ रही है या कोई दिक्कत आपको हो रही है या मेरे एक्सप्लेनेशन में कोई दिक्कत हो रही है, तो आप पूरा जब देखेंगे तो आप उसका फीडबैक मुझे दे पाएंगे। तो वीडियो पूरा देखने के बाद आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि कैसा रहा वीडियो। और मैं क्वेश्चन को शुरू करता हूँ। पहला प्रश्न है कि खाद्य पदार्थों में protein की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस विलयन का प्रयोग करते हैं। मतलब कि अगर खाद्य पदार्थ में protein है कि नहीं है जानने के लिए आप कैसे जानेंगे, कैसे क्या प्रयोग करेंगे? तो इसके लिए दो विलयन होते हैं, कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा। ठीक है, आप एक परखनली लीजिए, उसमें अपना खाद्य पदार्थ डाल दीजिए। ठीक है, इसके अंदर आप खाद्य पदार्थ ले लीजिए और जल डाल दीजिए। उसके बाद आप कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट का फार्मूला होता है C U S O four, इसके दो बूंद डालिए। और कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा का फार्मूला आता है N A O H, sodium hydroxide होता है कास्टिक सोडा, इसके दो बूंद डालिए, इसके आप दस बूंद डालिए। यदि इस विलयन का रंग बैगनी हो जाता है तो ये कहा जाएगा, इस विलयन का रंग जो परखनली में है तो इसका रंग अगर बैगनी हो जाता है तो कहा जाएगा जो खाद्य पदार्थ इसके अंदर डाला गया था उसमें protein उपस्थित है। ठीक है, और आयोडीन जो होता है ये carbohydrate के पता करने के लिए हम प्रयोग करते हैं। मान लेते हैं कोई खाद्य पदार्थ हमने लिया, मान लेते हैं आलू लिया हमने, आलू लेने के बाद इस पे हमने तनु आयोडीन डाला। ठीक है, तनु आयोडीन इसके ऊपर हमने डाला। यदि ये तनु आयोडीन डालने के बाद इस जहाँ पे पड़ा उसका रंग बैगनी हो जाए, नहीं काला हो जाए या नीला हो जाए, तो ये हम ये कहेंगे कि इसमें क्या है, इस खाद्य पदार्थ में carbohydrate मौजूद है। तो carbohydrate का पता लगाने के लिए हम आयोडीन का प्रयोग करते हैं, लेकिन protein का पता लगाने के लिए कॉपर सल्फेट या कास्टिक सोडा का प्रयोग करते हैं। तो इसी प्रकार fat का पता लगाने के लिए आप किसका प्रयोग करेंगे, तो इसमें किसी का प्रयोग नहीं करना होता है, आप जो भी खाद्य पदार्थ आपके पास है आप उसके कागज़ में लपेटिए, ठीक है। कागज़ में लपेटने के बाद जब उस पर दाग पड़ जाए तो आप उसको सूखने के लिए धूप में रख दीजिए। यदि उस पर पानी लगा है तो सूख के उड़ जाएगा, लेकिन यदि उसमें तेल लगा है या फैट है तो उड़ेगा नहीं, वो दाग धब्बा बना रहेगा। तो उसके लिए किसी केमिकल की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आयोडीन carbohydrate के लिए कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा इसका प्रयोग आप करते हैं protein की उपस्थिति का पता लगाने के लिए। हमारा अगला प्रश्न है कि हमारे शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? देखिए, हमारे शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत carbohydrate है। क्यों? क्योंकि हमारे शरीर को जो ऊर्जा चाहिए उसका 50 से 80 प्रतिशत ऊर्जा हमें carbohydrate के द्वारा मिलता है, क्योंकि हम अपने भोजन में एक थाली चावल ही खाते हैं या रोटी खाते हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा आप क्या खा रहे हैं? तो चावल खा रहे हैं तो रोटी खा रहे हैं। तो जब चावल रोटी ज़्यादा खा रहे हैं तो ऊर्जा किससे सबसे ज़्यादा मिलेगी? उसी से। तो चावल रोटी में होता है carbohydrate, तो सब 50 से 80 परसेंट ऊर्जा की पूर्ति हमारी हो जाती है carbohydrate के द्वारा। वसा से 15 से 30 परसेंट ऊर्जा, वसा से 15 से 30 परसेंट ऊर्जा की पूर्ति होती है और इससे protein से आपको 10 से 15 परसेंट ऊर्जा की पूर्ति होती है। तो सबसे ज़्यादा ऊर्जा की पूर्ति हमारा क्या करता है? हमारे शरीर की carbohydrate. हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा ऊर्जा की पूर्ति क्या करता है? Carbohydrate. लेकिन यही एक प्रश्न और बनता है कि यदि समान मात्रा में carbohydrate और वसा लें, मान लो 100 ग्राम carbohydrate हमने लिया, 100 ग्राम ही वसा लिया, तो यदि इसका भी इसकी भी मात्रा हम 100 ग्राम लेते हैं, carbohydrate की मात्रा 100 ग्राम लेते हैं और फिर फैट की मात्रा भी 100 ग्राम लेते हैं, तो किसकी इससे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होगी? तो यहाँ पे हमारा उत्तर होगा वसा का, क्योंकि वसा जो होता है carbohydrate की तुलना में दुगनी ऊर्जा देता है, ठीक है। वसा जो होता है carbohydrate की तुलना में दुगनी ऊर्जा देता है। तो अगर ये कहा जाए प्रश्न में कि अगर समान मात्रा में दोनों को लेते हैं तो आपको वसा से सबसे ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होगी, लेकिन हमारे शरीर को जो ऊर्जा सबसे ज़्यादा मिलती है वो carbohydrate से मिलती है, क्योंकि एक थाली हम चावल खाते हैं या रोटी खाते हैं, लेकिन एक चम्मच घी खाते हैं, इसलिए एक चम्मच घी खाने की वजह से हमें फैट से ज़्यादा ऊर्जा नहीं मिलता। हमारे शरीर को सबसे ज़्यादा ऊर्जा की पूर्ति carbohydrate करता है। अगला प्रश्न हमारा है, यदि carbohydrate तथा वसा की समान मात्रा में हो तो किस पदार्थ से अधिक मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होगी? वही प्रश्न है, यदि दोनों समान मात्रा में है तो वसा से ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा प्राप्त, क्योंकि carbohydrate जो होता है ये देता है 4.9 परसेंट के आसपास ऊर्जा, 4.9 परसेंट के आसपास ऊर्जा देता है, लेकिन जो हमारा वसा होता है ये देता है 9.6, 9.6 के आसपास ये ऊर्जा देता है। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे शरीरवर्धक भोजन कहते हैं? शरीरवर्धक भोजन के मतलब होता है कौन सा ऐसा पदार्थ है carbohydrate, protein, वसा में से जिससे हमारी मसल्स डेवलप हों, ठीक है, हम हष्ट पुष्ट हों। तो आपने टीवी पर ऐड देखा होगा, जब आपको हष्ट पुष्ट होना बताया जाता है तो आपके लिए ऐड आता है किसका? प्रोटीन एक्स का। प्रोटीन एक्स बोला जाता है protein खाइए, तो आपका शरीर को अगर शरीर वर्धक भोजन आप लेना चाहते हैं तो आप protein खाइए, लेकिन यदि आपको ऊर्जा चाहिए, केवल आपको शरीर बलिष्ठ है, केवल आपकी ऊर्जा की कमी है, तो आप carbohydrate लें। इसके लिए आपके टीवी पे प्रचार आता है किसका, ग्लूकोन डी का। ग्लूकोन डी अमिताभ बच्चन इसका प्रचार करते बोलते हैं कि तुरंत एनर्जी, इंस्टेंट एनर्जी। तो आपको तुरंत ऊर्जा चाहिए तो आप ग्लूकोज ले लीजिए या carbohydrate ले लीजिए, लेकिन यदि आपको अपने शरीर को बलवान बनाना, हष्ट-पुष्ट बनाना, मसल्स ज़बरदस्त बनानी है, तो इसके लिए आपको protein एक्स या protein लेना पड़ेगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा हो गया कि विटामिन, खनिज लवण, रुक्षांश तथा जल से मानव शरीर को कितनी ऊर्जा मिलती है? तो इसका उत्तर होता है कि शून्य कैलोरी, मतलब इससे हमें ऊर्जा नहीं मिलती। मानव शरीर की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि अगर दूसरों की बात करेंगे तो रुक्षांश के परिप्रेक्ष्य में बातें पलट जाएंगी। इसकी, इसके बारे में भी मैं चर्चा करता हूँ। देखिए, विटामिन और खनिज, खनिज लवण से हमारे शरीर को ऊर्जा नहीं मिलती। यदि इनसे हमारे शरीर को ऊर्जा नहीं मिलती तो इसकी ज़रूरत क्या है हमारे शरीर में, ठीक है। तो जब हम बीमार होते हैं, ठीक, जब हम बीमार होते हैं तो हमें डॉक्टर दवा देते हैं, वो छोटी-छोटी टेबलेट होती हैं जिसमें लिखा होता है fifty M G, twenty M G, five M G, two hundred fifty M G. तो इनमें क्या होता है, निश्चित रूप से इसमें carbohydrate, वसा या protein नहीं होगा क्योंकि वो तो हम ले ही रहे हैं। तो इसमें या तो होता आपके विटामिन होते हैं या तो आपके खनिज लवण होते हैं, ठीक है, या तो विटामिन होंगे या तो mineral होंगे। तो ये जो विटामिन और mineral जो थोड़ी सी मात्रा में हमारे शरीर के अंदर जाते हैं और हम स्वस्थ हो जाते हैं तो हमें ये पता चलता है कि विटामिन और खनिज लवण हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं, ठीक है। हमारे शरीर के उचित विकास और स्वस्थ रखने में विटामिन और खनिज लवण मदद करते हैं, इसलिए इनसे ऊर्जा ना मिलने के बावजूद भी हमें इनका सेवन करना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, इनका तो करते हैं। अब रुक्षांश, इससे भी ऊर्जा नहीं मिल रही है तो इसकी ज़रूरत क्या है? देखो, रुक्षांश जिसे हम कहते हैं fibre, fibre इसे कहा जाता है इंग्लिश में fibre. इनसे ऊर्जा नहीं मिलती, लेकिन ये क्या करता है, हमारा जो भोजन होता है उसका आयतन बढ़ा देता है, ठीक। आयतन बढ़ जाने से क्या होता है, उसमें जो पाचक एंजाइम है वो अच्छे से मिल जाते हैं। अच्छे से मिल जाएंगे तो हमारे भोजन का पाचन अच्छे से हो जाएगा। अब आयतन ज़्यादा है, जब ये भोजन हमारे इंटेस्टाइन में जाता है, मतलब इंटेस्ट, स्मॉल इंटेस्टाइन के आखिरी तक क्या होता है कि हमारा जो भोजन होता है उसके protein, carbohydrate, fat तीनों के तीनों पच जाते हैं, ठीक है। उसमें कुछ पचने के लिए बचता नहीं है। तो अगर पूछा जाए प्रश्न कि protein, carbohydrate और वसा का पाचन कहाँ संपूर्ण हो जाता है, तो छोटी आंत में ये पूर्ण हो जाता है और छोटी आंत में इसका एब्जॉर्प्शन भी होता है। अब एब्जॉर्प्शन यदि कोई चीज़ एकदम लुगदी के रूप में छोटा सा है तो कितना एब्जॉर्ब होगा, लेकिन यदि उसका आयतन बढ़ा है, fibre खाने से खाने का आयतन बढ़ जाता है, तो जो हमारे रसांकुर होते हैं, बिलाई होते हैं, वो क्या करते हैं, उससे ग्लूकोज, अमीनो एसिड या ग्लिसरॉल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और ब्लड में मिला देते हैं।
तो अगर हम रुक्षांश लेते हैं तो पाचन में हेल्प करता है, दूसरे उसके बाद जो भोजन पचा है उसको अवशोषण में भी मदद करता है आयतन बढ़ा के, और दूसरी बात जो नहीं पचा उसको शरीर से बाहर निकालने में भी मदद करता है। तो रुक्षांश बहुत ज़रूरी है, आपको लेना चाहिए। अगला है मानव शरीर में जल। जल का क्या उपयोग है? क्योंकि जल के द्वारा ही पाचन क्रिया संपूर्ण होती है, ठीक है। तो अब उसका एब्जॉर्प्शन कराना है, जो कुछ पचा उसका एब्जॉर्प्शन कराना, उसमें जल उपयोगी होता है। आपके शरीर में जो अपशिष्ट बना उसको बाहर निकालना है पसीने के माध्यम से, मूत्र के माध्यम से, तो उसके लिए भी जल की आवश्यकता होती है। तो इन सबसे ऊर्जा ना मिलने के बावजूद भी हमारे शरीर को इसकी आवश्यकता होती है। तो मैंने कहा था कि हम बात करेंगे रुक्षांश के ऊपर। तो रुक्षांश के ऊपर जो बात करनी है वो ये है कि हमारे शरीर को तो इससे ऊर्जा नहीं मिलती, जीरो कैलोरी मिलती है, लेकिन ऐसे जंतु जो केवल घास फूस खाते हैं, मतलब केवल फाइबर ही खाते हैं, तो वो कैसे जिंदा रहेंगे? उनके लिए क्या होता है, उनको इस रुक्षांश उतनी ऊर्जा मिलती है जितनी हमें चावल से मिलती है, क्योंकि वे इस फाइबर को पचा ले जाते हैं। जैसे गाय की बात करें तो उनका जो आमाशय होता है वो चार भागों में बटा होता है। जो पहला भाग होता है होता है रूमन, ठीक है, रू रूमेन, पहला भाग होता है रूमेन। जब वो गाय भैंस अपना भोजन करते हैं तो जल्दी जल्दी अपना खाना खा के रूमेन में रख लेती हैं, वहाँ बैक्टीरिया पाए जाते हैं, जो बैक्टीरिया इस फाइबर को पाचन में, मतलब इस सेलुलोज के पाचन में मदद करती हैं। और जब इस सेलुलोज का ये पाचन करती है, जुगाली करते हैं, ला के उसे पीसते हैं, खाने को अंदर आगे ले आते हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं, इसके जुगाली कर करके उसको काटते छोटे छोटे पैकेटों में। फिर इसके बाद ये रूमेन में जाता है, यहाँ बैक्टीरिया इसको पचाती है, फिर आगे जाता है। तो जो जुगाली करने वाले जंतु होते हैं उसमें एक अमाशय चार भागों में बटा होता है। पहला भाग रूमेन होता है, वहाँ बैक्टीरिया पाए जाते हैं। इस रुक्षांश फाइबर में जो सेलुलोज होता है उसका पाचन करते हैं, उससे उनको उतनी ऊर्जा प्राप्त होती है जितना हमें रोटी और चावल से प्राप्त होती है। और जो जुगाली नहीं करते, जैसे खरगोश हो गया, घोड़ा हो गया, उनके जो छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में क्या होता है, एक अंधनाल पाया जाता है, जहाँ पे बैक्टीरिया पाई जाती है जो सेलुलोज के पाचन में मदद करती हैं, ठीक है। ये, ये आप क्वेश्चन आपका पूर्ण हो जाता है। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो खाद्य पदार्थों Carbohydrate की उपस्थिति का पता लगाने के लिए यह प्रश्न हो चुका है। अगर Carbohydrate का पता लगाना है तो आप आयोडीन का उपयोग करेंगे और तनु आयोडीन का उपयोग करेंगे। यदि आपको protein का पता लगाना है कि खाद्य पदार्थ में है नहीं तो कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा का उपयोग करेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, protein की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। देखिए protein की जब सर्वाधिक मात्रा की बात होती है तो ये पाई जाती है सोयाबीन में। सोयाबीन में जो आपकी protein पाई जाती है वो कुल protein की लगभग उसके कुल वॉल्यूम का forty three percent, forty three point three three percent के आसपास ये protein पाई जाती है। जबकि यदि इसी के सापेक्ष यदि हम मीट आ, मीट में देखें मीट में देखें तो मीट में पाया जाता है अट्ठारह से छब्बीस परसेंट, अट्ठारह से छब्बीस परसेंट protein पाया जाता है। और यदि हम फिश में देखें तो यहाँ पे पाया जाता है पंद्रह से तेईस परसेंट, पंद्रह से तेईस परसेंट। तो मीट में, मांस में अट्ठारह से छब्बीस, पंद्रह से तेईस परसेंट पाया जाता है फिश में, लेकिन तिरालीस पॉइंट थ्री या तिरालीस पॉइंट टू परसेंट पाया जाता है protein आपके सोयाबीन में। और यदि यहीं पर हम देखें कि मीट में सबसे ज़्यादा protein पाया जाता है कि दालों में, कुल दालों की बात करें तो मीट में पाया जाता है अट्ठारह से छब्बीस परसेंट protein, मीट में आपके पाया जाता है अट्ठारह से छब्बीस, लेकिन दालों में पाया जाता है इक्कीस से अट्ठाईस परसेंट। तो कुल दालों की बात भी करें तो, तो भी दालों में आपका मीट से ज़्यादा protein पाया जा रहा है। हमारा अगला प्रश्न है, protein और वसा दोनों का प्रचुर स्रोत क्या है? इसका उत्तर आपका मूंगफली है, क्योंकि मूंगफली में protein भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और वसा भी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। किस विटामिन की कमी के कारण रतौंधी रोग हो जाता है? जब आप विटामिन पढ़ेंगे तो दो तीन चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। किस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, पहली बात, कौन किस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, उसका रासायनिक नाम क्या है और उसके स्रोत क्या है। ठीक है, इस प्रकार अगर हम देखें तो Vitamin B, Vitamin B का रासायनिक नाम आपका हो जाता है थायमीन। ठीक है, Vitamin A का आपका हो जाता है रेटिनॉल, Vitamin C का हो जाता है एस्कॉर्बिक एसिड और Vitamin D का हो जाता है कैल्सीफेरॉल। तो ये इसके रासायनिक नाम हो गए। तो रतौंधी रोग होता है Vitamin A की कमी से, और Vitamin A किसमें पाया जाता है? गाजर में पाया जाता है, आम में पाया जाता है, ठीक, पपीते में पाया जाता है, और सबसे ज़्यादा vitamin A cod liver oil में भी पाया जाता है। ठीक है, ये चीज़ें हो गई। तो अगला प्रश्न हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, सही सुमेलित नहीं है। तो विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. Vitamin C के बारे में अभी हमने पढ़ा, Vitamin C की कमी से क्या हो जाता है? स्कर्वी। ठीक है, स्कर्वी का मतलब होता है आपके मसूड़े फूल जाते हैं, उनसे खून निकलता है। ठीक है, Vitamin D की कमी से रिकेट्स हो जाता है, आपकी हड्डियां मुलायम हो के मुड़ जाती हैं। और आयोडीन की कमी से रखता नहीं, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है आपका? घेंघा रोग होता है। आपके आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? घेंघा रोग हो जाता है। तो आप विटामिन जब पढ़ें तो विटामिन, उसका रासायनिक नाम, उसकी कमी से होने वाला रोग और किस फल या किस सब्जी में कौन सा विटामिन पाया जाता है, इसके बारे में आप जानकारी इकट्ठा करते रहिए। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा विकल्प विटामिन तथा उसके रासायनिक नाम के साथ सही सुमेलित नहीं है? तो Vitamin A, इसका सुमिलित है, क्योंकि Vitamin A का आपका रेटिनॉल होता है, इसकी कमी से रतौंधी रोग हो जाता है और ये गाजर, पपीता, काट लीवर ऑयल में ये पाया जाता है। विटामिन बी वन की अगर बात करें तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है, ठीक है, विटामिन बी वन का थायमीन है। Vitamin C का एस्कॉर्बिक एसिड है, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड है। Vitamin D का है कैल्सीफेरॉल, ठीक है, Vitamin D का है कैल्सीफेरॉल। टोकोफेरॉल जो है ये Vitamin E का रासायनिक नाम है, ठीक है। और VITAMIN K का क्या है, फिलोक्विनोन, ठीक, ये हो गया। अगला प्रश्न हमारा है Jal mein ghulanshil vitamin, ठीक है, Jal mein ghulanshil vitamin दो ही है, एक बी है एक सी है। सी जो होता है लगभग सभी खट्टे फलों में पाया जाता है, ठीक है। Vitamin C की अगर बात करें तो ये सभी खट्टे फलों में पाया जाता है, लेकिन Vitamin B की बात करें तो ये गेहूं चावल में पाया जाता है, ठीक है। Vitamin B की बात करें गेहूं चावल में पाया जाता है। इसलिए कहा जाता है कि आप चावल को ज़्यादा धुलिए मत, ठीक है। आप धुल के क्या करेंगे, उनको धुलेंगे आप पानी को बाहर फेंक देंगे, तो चावल में पाया जाता है Vitamin B, Vitamin B जल में घुलनशील है, वो आप उसको फेंकेंगे तो उसके साथ साथ क्या होता है, Vitamin B भी चला जाएगा। आप चावल खाएंगे लेकिन आपको Vitamin B नहीं मिलेगा, इसलिए चावल को आप ज़्यादा धुलिए मत, ठीक है। अगर साफ चावल है तो आप उसको बना सकते हैं। और Vitamin C भी क्या है, जल में घुलनशील है। आप जब नींबू को जल में निचोड़ते हैं तो ऐसा नहीं कि Vitamin C के ड्रॉपलेट जल के ऊपर दिखाई पड़ते हों, वो इसी में घुल जाते हैं। तो विटामिन बी और सी क्या होते हैं, जल में घुलनशील है। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व जिसे कहते हैं साइनोकोबालामिन में कौन सी धातु पाई जाती है। देखिए लोहा जो होता है वो हमारे आरबीसी में पाई जाती है, ठीक है। आरबीसी में हमारे क्या पाई जाती है, लोहा पाया जाता है। और जैसा कि नहीं कोबाल्ट की बात करें, कोबाल्ट हमारा पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व में। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन जिसे कहते हैं, इसे विटामिन इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। और विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में एक बात और है कि इसको हम मानव शरीर जो होता है इसको अपने इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया के द्वारा इसका फॉर्मेशन कर लेता है। जब प्रश्न पूछा जाता है कि हमारा शरीर कौन कौन से विटामिन को बना सकता है, तो उसमें आता है आपका Vitamin D, VITAMIN K और विटामिन बी ट्वेल्व। ये तीनों विटामिन हमारा शरीर बना सकता है। Vitamin D कैसे बनाता है, के बनाता है, बी ट्वेल्व कैसे बनाता है, अगले प्रश्नों में हम चर्चा करेंगे। और मैग्नीशियम जो होता है ये क्लोरोफिल में पाया जाता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? ये आपका विटामिन बी सिक्स होता है। विटामिन बी सिक्स जिसका रासायनिक नाम क्या होता है, pyridoxine. Vitamin B six pyridoxine यह स्वप्न को लंबे समय तक याद रखने में हमारी मदद करता है। अगला प्रश्न है, हमारे शरीर द्वारा किस प्रकार के विटामिन का संश्लेषण किया जाता है? अब यहाँ पे हमारे शरीर के द्वारा विटामिन डी, ठीक है, Vitamin D जिसे कहा जाता है कैल्सीफेरॉल। Vitamin D का संश्लेषण किया जाता है। Vitamin D का संश्लेषण कैसे होता है? जब हम धूप में बैठते हैं तो धूप में पाया जाता है अल्ट्रावायलेट रेज पाई जाती हैं। ये अल्ट्रावायलेट रेज जब हमारे शरीर पर गिरती हैं तो हमारी स्किन में जो कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है उसकी मदद से Vitamin D का फॉर्मेशन करते हैं। हमारी स्किन में जो कोलेस्ट्रॉल है उसकी मदद से Vitamin D का संश्लेषण करती हैं। Vitamin D को हम विटामिन के साथ साथ हार्मोन की भी संज्ञा देते हैं। और यही Vitamin D क्या होता है, इसकी ज़रूरत क्या है हमारे शरीर में? ये कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में, कैल्शियम के अवशोषण में, मान लेते हैं हम दूध पीते हैं लेकिन हम Vitamin D नहीं ले रहे हैं तो उस दूध में जो कैल्शियम है उसका अवशोषण हमारा शरीर नहीं कर पाएगा। उस अवशोषण को करने के लिए Vitamin D की आवश्यकता होती है और इसलिए हम हमारे अंदर Vitamin D की ज़रूरत है। तो Vitamin D क्या करता है, इसे हार्मोन की संज्ञा दी जाती है। इसको अल्ट्रा अल्ट्रावायलेट रे की उपस्थिति में हमारा हमारी स्किन खुद बना सकती है, ठीक है। ये कैल्शियम के अवशोषण में मदद करती है। अगर कैल्शियम का अवशोषण होता रहेगा तो हमारी हड्डियाँ मुलायम नहीं होगी और रिकेट्स नामक बीमारी नहीं होगी, ठीक है, सूखा रोग नामक बीमारी नहीं होगी। ये बात होगी आपके Vitamin D की। लेकिन यदि Vitamin D का आप ज़्यादा मात्रा में, जैसे इस समय कोरोना पीरियड चल रहा है तो लोग Vitamin D की भर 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 के गोलियाँ खा रहे हैं, तो उसकी वजह से नुकसान क्या है कि आपके अंदर कैल्शियम एब्जॉर्ब करने की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इससे क्या हो गया, आपकी किडनी, आपके यू यूट्रस या अदर जगह आपके गाल ब्लैडर में किडनी मतलब स्टोन, मतलब स्टोन इसमें बनने शुरू हो जाएंगे। तो आप ज़्यादा मात्रा में ना लें, आपको जितना डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे उतनी Vitamin D की गोलियां खाएं, आप अपने मन से गोलियां ना खाएं, ठीक है, नहीं तो आपको दूसरी बीमारियों से जूझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे किडनी स्टोन बन हो गया तो इसका पेन आप जानते हैं कितना ज़्यादा होता है, तो ऐसी बीमारी से जूझना पड़ेगा। इसलिए इस कोरोना काल में जो दवाएं डॉक्टर बताए आप उन्हीं को खाइए, आप ज़्यादा ना खाइए। ये हो गया Vitamin D के बारे में। Vitamin K, Vitamin K जो होता है ये भी हमारे हमारे शरीर में जो हमारी इंटेस्टाइन है उसमें जो बैक्टीरिया है उसके द्वारा VITAMIN K का फॉर्मेशन हो जाता है। इसी प्रकार vitamin B twelve, vitamin B twelve हमारे इंटेस्टाइन में जो बैक्टीरिया है वो भी विटामिन बी ट्वेल्व का फॉर्मेशन करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है Vitamin C जो कि घाव भरने में मदद करता है तथा जिसका भंडारण शरीर में नहीं होता, किस धातु का अवशोषण में मदद करता है, ठीक है। यह जैसे Vitamin D जो था वो कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता था, ठीक है। Vitamin D जो है वो कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता था, और लेकिन जो Vitamin C है ये आयरन के या फी आयरन के अवशोषण में हमारे शरीर की मदद करता है। तो इस कोरोना काल में आप देख रहे हैं Vitamin D Vitamin C की गोलियां लोग भर भर के खा रहे हैं। तो Vitamin C तो चलो ठीक है, Vitamin C आपके शरीर में इकट्ठा नहीं होता। आप जितना लेते हैं शरीर को जितनी उपयोग है वो अपना उपयोग करता है, जो बाकी बाहर जो बेकार का है उसको बाहर निकाल देता है, ठीक है। और Vitamin C के लाभ क्या हैं? ये घाव भरने में मदद करता है और ये आपके शरीर में अगर आयरन की कमी है तो आप आयरन की गोली लें, आप पालक खाएं, लेकिन उसके साथ आपको Vitamin C भी लेना पड़ेगा, जिसकी वजह से वो एब्जॉर्ब होकर हमारे शरीर को मदद कर पाएँ। अगर Vitamin C आपके शरीर में नहीं है तो आप आयरन की गोलियाँ कितनी भी खाएंगे आपके शरीर में आयरन नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो Vitamin C क्या करता है? आयरन के अवशोषण में मदद करता है। और Vitamin C के बारे में एक चीज़ और है, ये जल में घुलनशील है, ठीक है, जल में घुलनशील है। दूसरी बात यह है कि Vitamin C का जो सबसे अच्छा स्रोत है आपका आंवला है, ठीक है, आंवला है। उसके बाद क्या होता है? अमरूद है, ठीक है, अमरूद है। और फिर उसके बाद आती आपकी बारी आती है नींबू की। सबसे ज़्यादा आंवला में, अमरूद में, फिर नींबू में, आपके बंद गोभी में और फूल गोभी में Vitamin C पाया जाता है। लेकिन Vitamin C के साथ एक ड्रॉबैक ये है कि इसको जब आप गर्म करते हैं तो ये क्या होता है? नष्ट हो जाता है। जब आप इसको गर्म करते हैं नष्ट हो जाता है। इसलिए जब आप सब्जी बनाते हैं, आप पत्ता गोभी या फूल गोभी की सब्जी बनाते हैं तो उसमें जो Vitamin C उपस्थित है आप उसका उपयोग नहीं कर सकते। या आप काढ़ा बनाते हैं उसमें आप नींबू निचोड़ देते हैं तो उसके बाद आप उसको पीते हैं, आपको लगता है कि हम नींबू ले रहे हैं, Vitamin C ले रहे हैं, तो एक्चुअली ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसे ही उष्मा पाती है Vitamin C नष्ट हो जाती है। इसलिए अगर आपको Vitamin C लेनी है तो आप कच्चे खाइए, आप नींबू का नींबू को जल में निचोड़ के पीजिए, आपको Vitamin C प्राप्त होगा। आप अमरूद खाइए, आप आंवला खाइए। आंवला जो होता है उसके अंदर का जो Vitamin C होता है वो गर्मी से नष्ट नहीं होता, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, अगला प्रश्न है कि रक्त का थक्का बनाने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? रक्त का थक्का बनाने में Vitamin K की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसको हमारा शरीर इंटेस्टाइन में उपस्थित बैक्टीरिया के द्वारा इसका आ, इसको खुद ही बना लेता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। सूर्य की किरणें किस विटामिन को बनाने में मदद करती हैं? ये आपकी Vitamin D. मैंने बताया कि तीन विटामिन ऐसे हैं जिसको हमारा शरीर खुद बनाता है। Vitamin K इंटेस्टाइन बनता है, विटामिन बी ट्वेल्व इंटेस्टाइन बनता है, Vitamin D जो होता है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हमारी स्किन बनाती है, ठीक है। Vitamin D जो होता है वो कैल्शियम के अवशोषण में हमारी मदद करता है, जिससे हमें सूखा रोग या रिकेट्स नामक बीमारी नहीं होती है। सेब को हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है। सेब का मतलब ये कहा जाता है कि हृदय जो रोगी है उनको सेब खाना चाहिए, क्योंकि हृदय के लिए में होता है कि सोडियम पोटेशियम पंप, आपको पोटेशियम की ज़रूरत पड़ती है, तो पोटेशियम जो होता है वो सेब से ही मिलता है, इसलिए सेब जरूर खाना चाहिए हृदय रोगियों को। Vitamin C जो कि मुख्यतः खट्टे फलों में पाया जाता है, आंवला जिसका उत्तम स्रोत है, वह निम्नलिखित में से किस में पाया जाता है? देखिए हमारे अंदर एक अवधारणा ये बनी हुई है कि Vitamin C का मतलब जितने खट्टे फल हैं, ठीक है, Vitamin C सभी खट्टे फलों में पाया जाता है, ये तो एक बात हो गई, लेकिन Vitamin C पाए जाने के लिए खट्टा होना जरूरी नहीं है, आप मिर्ची में भी Vitamin C आपके पाया जाता है, ठीक है। हम अगर Vitamin C की बात करें, एक बार फिर से चर्चा करते हैं, तो आंवले में आपके 600 यूनिट, मान लो 600 यूनिट विटामिन सी पाया जा रहा है। तो इसके सापेक्ष में आपके अमरूद में 212 यूनिट पाया जाता है, लेकिन यदि आप नींबू की बात करते हैं केवल तिरसठ यूनिट पाया जाता है, ठीक है। यदि आपको विटामिन सी लेनी है तो आपको अगर नींबू नहीं मिला, अमरूद मिला तो अमरूद खाइए, आपको विटामिन सी मिलेगा। उसी प्रकार कैबेज मतलब बंद गोभी में आपको मिलता है 124 यूनिट, और उसी प्रकार आपको फूल गोभी मिलता है छप्पन यूनिट। तो यदि आप बंद गोभी खाते हैं, वो भी कच्चा खाते हैं, सलाद में खाते हैं, तो आपको विटामिन सी मिलेगा, ठीक। ये बातें होगी आपकी विटामिन सी की। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा योगी यौगिक होगा मानव शरीर में संग्रहित नहीं रहता। तो जैसे विटामिन सी हमारे शरीर में संग्रहित नहीं होता, उसी प्रकार एमिनो अम्ल हमारे शरीर में संग्रहित नहीं होता। एमिनो अम्ल जो होता है ये protein का सबसे सूक्ष्मतम कण है, ठीक है। protein की इकाई क्या होती है, आपका अमीनो अम्ल होता है, एमिनो अम्ल से मिलकर protein बनता है। यह हमारे शरीर में संग्रहित नहीं होता। अगर आप ज़्यादा protein लेते हैं वो चेंज हो जाता है ग्लाइकोजन में, और ग्लाइकोजन के रूप में ये हमारे शरीर में संग्रहित होता है, लेकिन अमीनो अम्ल के रूप में ये संग्रहित नहीं होता है। हमारा अगला प्रश्न है, तरुण तथा वृद्ध व्यक्तियों में protein की आवश्यकता है। तो वृद्ध व्यक्तियों को तरुण मतलब बच्चों से ज़्यादा protein की आवश्यकता होती है। जो बूढ़े हैं उन लोगों को बच्चों से ज़्यादा protein की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है, ये तो रिपीट हो गया, निम्नलिखित में से कौन सा संश्लिष्ट तंतु नहीं है? संश्लिष्ट का मतलब होता है जिसको हम बनाते हैं, जिसको हम अपने लैब में या अपनी कंपनी में बनाते हैं, वो होते हैं संश्लिष्ट। जो नेचुरली बनते हैं, जैसे इसे पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रिलिक, इसको हम खुद बना लेते हैं, तो ये क्या है, ये संश्लिष्ट तंतु है। लेकिन रेशम, रेशम जो होता है उसको हम नहीं बनाते, रेशम कीट के द्वारा बनाया जाता है। रेशम कीट क्या करते हैं, वो अंडे देते हैं। अंडा जो होता है वो क्या नाम है, अंडे से लार्वा निकलता है जिसे कैटापिलर कहते हैं। कैटापिलर क्या शहतूत की पत्तियों को खाता है, खाने के बाद वह अपने ऊपर एक खोल बनाता है जिसे क्या कहा जाता है, कोकून। उस कोकून के अंदर वो कैटापिलर चला जाता है और जब कैटापिलर कोकून के अंदर होता है उसको क्या कहा जाता है, प्यूपा। ये प्रश्न पूछा जाता है, जब हमें रेशम प्राप्त होता है तो उसमें रेशम कीट किस अवस्था में होता है, तो जिस समय हमें रेशम प्राप्त होता है उस समय रेशम कीट प्यूपा अवस्था में होता है, ठीक है। और हमें रेशम को प्राप्त करने के लिए क्या करना होता है, उस कोकून के अंदर उस कोकून को उबालना पड़ता है। जब हम उसको उबालते हैं तो उसके अंदर का प्यूपा जो होता है अंदर ही मर जाता है। तो आप ये सोचिए, आप अगर एक रेशम का कपड़ा पहन रहे हैं तो आप पता नहीं कितने प्यूपा को उसको उसके कोकून के अंदर ही मार दिया, क्योंकि यदि प्यूपा निकलेगा तो रेशम के जो उसने धागे बुने थे उसको काट के निकलेगा, तो आप उस उस रेशम को आप जोड़ नहीं सकते। तो काटने ना पाए इससे पहले आप उसको उबाल के मार देते हैं, उसके बाद रेशम को आप निकाल लेते हैं, ठीक है। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा, जब आप रेशम के कपड़े पहनेंगे तो आप सोचेंगे आप कितने प्यूपा को आप मार के इसको पहने हैं। कपास के बीजों को निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कपास के बीजों को निकालने की प्रक्रिया को कपास का ओटन कहते हैं। जैसे आप हस्त चयन विधि द्वारा कपास के फूलों को लेके आते हैं, अपने घर पे लेके आते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं आप उस कपास ओटन प्रक्रिया के द्वारा आप उससे बीजों को अलग करते हैं। उसके बाद की जो प्रक्रिया होती है कपास ओटन के बाद की, वो कताई होती है, आप उससे तागे बनाते हैं, उसके बाद आप बुनाई करते हैं, उसके बाद आप कपड़ा बना के पहन लेते हैं, ठीक है। ये बातें हो गई दोस्तों। इसी के साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारे channel ReEducation IAS academy पर पूरी पॉलिटी एकदम शुरू से अंत तक अवधारणात्मक और व्याख्यात्मक रूप से पढ़ाया गया है। तो जो बच्चे यूपी पीसीएस, आरओ आरओ या यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, उनको ये लग रहा है कि हम पॉलिटी कहाँ से पढ़ें जिससे हमारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो, केवल टू दी पॉइंट हम ना पढ़ें, हमारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो, जिससे जब कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आए तो उनको हल कर पाए। तो आप हमारे चैनल पे आइए, वहाँ पे वीरेश सर के द्वारा पूरी पॉलिटी बिल्कुल फ्री और पीडीएफ नोट नोट्स के साथ, उनके हाथों द्वारा लिखे नोट्स के साथ पूरी पॉलिटी मौजूद है। आप उसको पढ़ के आप संविधान एवं राज्य व्यवस्था के अच्छे से समझ सकते हैं और अपने परीक्षा में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो आप उसको ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि चाय की पत्तियों को छलनी की सहायता से पृथक करने की क्रिया को क्या कहते हैं? देखो, जब आप किसी को छलनी की सहायता से छानते हैं, जैसे आपने चाय बनाई तो चाय की पत्तियां क्या हुई, उसी में घुल गई, उसका रस तो चाय में, दूध में मिल गया और उसका रंग बदल चेंज हो गया, आपने उसको पिया। लेकिन चाय की पत्तियां निकालने के लिए क्या करेंगे, आप छलनी लेंगे, उसको छानेंगे। इस छलनी के द्वारा छानने की क्रिया को विज्ञान की भाषा में निस्यंदन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, निस्यंदन कहते हैं। तो ये अवसादन और निस्तारण क्या है? तो अवसादन क्या होता है, जैसे आपने एक बीकर लिया, बीकर में आपने पानी लिया, उसमें मिट्टी घोल दी। आप बीकर को एक स्थान पर अपने मेज पे आपने रख दिया और घंटे बाद आप देखते हैं तो मिट्टी नीचे बैठ जाती है और ऊपर पानी रहता है, साफ पानी। तो इस क्रिया को, मिट्टी को नीचे बैठने और साफ पानी को ऊपर आने की क्रिया को अवसादन कहते हैं, ठीक है। अब जब ये अवसादन हो चुका है तो आप इसको तिरछा करके, आप इसको तिरछा करके जल को नीचे दूसरे बीकर में गिराएंगे। इस क्रिया को क्या कहते हैं, निस्तारण। मिट्टी को नीचे बैठने की क्रिया अवसादन। अब साफ पानी को तिरछा करके दूसरे बर्तन में गिरा लेने की क्रिया को निस्तारण। लेकिन यदि ये दोनों क्रिया के द्वारा आप आ, शुद्ध नहीं कर पा रहे हैं अपने विलयन को, तो आप उसमें पत्तियां हैं तो उसके लिए आप छन्नी की सहायता से छानेंगे। जब छन्नी की सहायता से आप किसी चीज़ को छानते हैं तो होता है निस्यंदन। और चालन, चालन क्रिया होती है जब आप चलनी की सहायता से चालते हैं, जैसे आप आटे को चालते हैं उससे जो बड़े पदार्थ होते हैं वो अलग हो जाते हैं, उसे क्या जाता है? चालन। जब चलनी की सहायता से आप चालते हैं या मोरन को आप चालते हैं, बालू को चालते हैं, वो चालन होता है, लेकिन जब आप छानते हैं किसी दरों को होता है निस्यंदन। तो इसी के साथ ये 25 क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं और आपसे उम्मीद है कि आप इसका फीडबैक हमें ज़रूर देंगे, क्योंकि इससे हमें ये पता चलेगा कि जो हमने पढ़ाया है वो आपको कैसा लगा। अगर इसमें कोई कमी है आप उसको लिखिएगा, उसको मैं दूर करूँगा। और इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। और आपसे भी उम्मीद है यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों में इसको शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये पहला वीडियो है, अब जितना ज़्यादा शेयर होगा तो ये यूट्यूब इसको थोड़ा प्रमोट करेगा, नहीं तो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, ना तो आगे जाएगा ना तो पीछे जाएगा, तो ये इतनी जो मेहनत है वो भी बेकार चली जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप इसके बारे में ज़रूर बताइए कमेंट करके, और हमारा जो चैनल है आप उसको सब्सक्राइब कीजिए। और इसी प्रकार मैं जितने अभी तक टेस्ट कराया हूँ साइंस के, सबसे पहले मैं साइंस के सभी टेस्टों का पूरे व्याख्या के साथ हल कराऊंगा, उसके बाद बाकी ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी के भी व्याख्या के साथ उसको हल कराऊंगा। ठीक, इसी के साथ विदा लेते हैं, नमस्कार।